अस्राम वालेकुम वेलकम बेग दोस्तों और उर्दू आईटी एक्टेड में कोटिनेट एनेसेंशल से आज के लेक्चर का टॉपिक है वीपिएन विर्चुल प्राइविट नेट्वर्ग दोस्तों बहुत तरह के वीपिएन्स होते हैं किसे हम सबको पता है पर आज के लेक लेक्चर में हम समयेंगे वीपिएन क्यों ज़रूरी है और उसके बाद हम देखेंगे कि आईपी सेख या आईपी की टर्मिलोजी क्या होती है वीपिएन्स के वीपिएन्स में फिर एक कम्प्रीट लेफ पर्फॉर्म करेंगे आईपी सेख वीपिएन की ऊपर और लास्ट में हमने जीनेस 3 के बारे में समझा था और उसके ऊपर एक complete लेब भी की थी जिसमें हमने 48 के installation करना सीखा था और जब installation करने के बाद हमने routing के ऊपर ले perform की थी जिसमें OSPF और aesthetic routing को समझा था last में हमने उसी लेब के during troubleshooting करना भी सीखा था और routing को कैसे read किया जाता है routing की monitoring कैसे की जा सकती है यह भी अपने last lecture में समझ के आये थे तो start करते हैं आज के lecture के साथ बट उससे पहले कुछ topics VPN से लेटेड जो आपको पता होना जरूरी है इस lecture को समझने के लिए तो दोस्तों यह जो कुछ topics हैं यह आप सब को पता होना चाहिए जो के related है mostly आपके CCNA security के कोर्स में अगर आपने CCNA security को समझा है पढ़ा है या अर्दू IT academy पे follow किया है तो यह सारे terms आपके लिए new नहीं होंगे यह सब आपको पता होंगे फिर भी मैं थोड़ा बहुत आपको इन topics का review करवा देता हूं तो दोस्तों encryption किसे कहते हैं encryption हम उससे कहते हैं जिसमें आपकी data को unreadable form में convert किया जाए मतलब कुछ encode करके आपको इस तरह से data मिले जो के readable form में ना हो let's suppose हम कुछ example लेकर देख सकते हैं let's suppose आपका data है one two three ठीक है यह अगर आपको किसी को भी देंगे तो यह समझ में आ रहा है कि यह कुछ आपके numeric words है numbers हैं जो के one two three कहलाते हैं पर अगर आप यही data encrypt करके किसी को बेजें औ तो यह data होगा आपका unreadable form में हो जाएगा यह किसी को समझ में नहीं आएगा या फिर आप इस एटा को कुछ a or one करके बेजें two करके बेजें ठीक है तो यह data को आपका इसी में readable form में नहीं होगा तो इसी तरह से आप कुछ इस तरह का data बेजते हैं encrypt करके जो कि किसी के readable form में ना हो अचा हम hashing को समझ लेते हैं hash is a function is any function that can be used to map data of arbitrary site to fix size value means एक ऐसा function जिसको आप जब भी perform करो वो आपको return में एक fix hash value देता है ठीक है न वो every time same रहेगा still you did not change the input अगर आप कोई भी input change नहीं करते हो तो इसका जो value आता है वो हमेशा fix आता है let's suppose आपका data है one two three आप इसका hash निकालना चाहते हो तो कुछ hashhing के algorithm perform करने के बाद आपको एक particular value मिलेगा let's suppose five ठीक है तो ये value हमेशा one two three को उस algorithm के तरू जब आप evaluate करोगे तो आपको number जो हमेशा five याएगा one two three का hash ठीके ना ये आपको कहां पे काम आता है वो आपको integrity के purpose में काम आता है जब आप अपनी data को integrate करना चाहते हो आप जाते हो के जो sender और receiver के दोरान में чो communication हो रही जो data travel हो रहा है जो sender भेज रहा है वही receiver तक receive हो रा है या नहीं हो रहा इस way को इस form को आप क्या कहते हो integrity इसको validate करने के process को आप कहते हो integrity और integrity के integrity को verify करने के लिए जो चीज़े होती है उसको आप के Haching नहि Remember That में अब आपको मैं एक रियल लाइफ एक्जम्पल दे दूँ अगर हेशिंग का या एंटिक हेशिंग का तो आपको सिंपल एक सबसे पहले जो एजी है वो है अथांटिकेशन आप पासवर्ड जब भी आप किसी वेबसाइट के उपर जाते हो और उसके उपर अपना पासवर के अगेंस में एक हेश वेल्यू सेव होता है रिकोर्ड होता है और वो आपका सर्वर आपके प्रोवाइड़ पासवर्ड का हेश और अपने पास जो अवेलबल हेश है उन दोनों को कंपेर करता है और अगर वो दोनों एक जैसे एक्विल होते हैं तो वो आपको अथूटि हो रही हो में इंड़ में अटेक हो रहा हो ठीक है न तो वहां पर इन चीज हों की ज्यादा ज्यादा ज्रूरत पड़ती है यह सारे security terms हें जो कर शीक्योटी पॉइंट आव दू से बहुत इंपोर्टेंट है इसमें चीजा होती है आपकी asymmetric और कि कि कहते हैं दो तरह की है अगुर्फ हमारे पास की होती है वह नौत आपके पास वह एक ही होती है मतलब कि आपके सेंडर के पास एक ही जैस于 की होती है जिसको आप शेरड की कहते हो ठीक है ना अगर आप ऑसमें में दोगाए Vai। तो वहां पे आपके पास दो तरह की की होती है एक private की होती है और एक public की होती है प्राइविट की आपकी क्या होती है प्राइविट की हर user के पास individual होती है जो कि किसी के साथ share नहीं की जा सकती है पर public की जो होती है वो सब के साथ share होती है हर किसी को पता होता है कि A user की public की क्या है ठीक है दो user हों आपके पास A और B तो आपका A user जो है इसकी जो public की होगी वो B को पता होगी और सब को पता होगी के A की A से communication करने के लिए उसके पास जो key A public उसका value किया है ठीक है दोस्तों आपकी प्रचा इन सब के encryption integrity और asymmetric के इनके कुछ algorithm होते हैं जो के VPN के डियूरिंग अच्छा defy helmet एक well known algorithm है जो के key exchange के duration में यूज होता है asymmetric या symmetry के algorithms का part है अच्छा DES, AES, IRA से या आपके किसके part हैं या आपके encryption के algorithm से इसी तरह से secure hash algorithm या फिर message digest ये आपके कौन से algorithm से ये आपके hashing के algorithm से हैं ठीकित या आप आगे चलके जब हम VPN को configure करेंगे तो वहां पर भी ये use होंगे तो दोस्तों start करते हैं why VPN, VPN क्यों ज़रूरी है basically encryption, confidentiality और privacy ये तीनों चीज़ें आपको मिल जाती हैं इसके साथ आपको integrity भी मिलती है अगर आपके पास VPN होता क्योंकि VPN में आपकी data को hashing करके value evaluate किया जाता है कि data आपका confirm same है जो के sender ने send किया है जो के receiver तक पहुचा है अच्छा अगर आप without VPN के through communication देखो तो क्या होता है, hacker available होते है ठीक है, hacker आपके क्या करते हैं आपके data को data check करते हैं और उसको read कर लेते हैं और उसके बाद उसको man in the middle attack या किसी और way से उसको change करके user's के sender या receiver के पास या server के पास या internet के उपर बेज़ देते हैं तेकि अगर आपके पास यही VPN हो तो वो क्या होता है secure path होता है, your data is encrypted, आपका data एक encrypted form होता है जो के कोई भी hacker या कोई भी other party उसको read नहीं कर सकती, वो सिर्फ और सिर्फ कौन read कर सकता है जिसके लिए आपने उसको बेज आए अच्छा उससे आपका connection क्या हो जादा है hundred percent secure तो यह कुछ advantages है आपके VPN के, यह limited नहीं ऐसे ज्यादा भी है, mostly organization VPNs use करती हैं क्योंकि वो data को secure करना चाहते है अब दोस्तों IPsec protocol किसे कहते है IPsec is a suit of protocol data is used for authenticating and encryption, वो जो IPsec protocol है, वो किस purpose के लिए use किया जाता है, basically आपके authentication और encryption process के लिए traffic between two peers, अब यह IPsec protocol किस duration में use होता है, दो parties के दर्मयान में होता है दो end devices के दर्मयान में होता है यह देखें, यह picture के थुरू आप देश सकते हो यह आपका एक end user है, यह आपका दूसरा end user है, यह दोनों आपस में communication कर रहे है, with help of IPsec tunnel, ठीक है ना, अच्छा इस suit में आपके IPsec protocol में क्या चीज़े होती है, basically mainly आपकी तीन चीज़ें यूज हो रही होती है वो तीन चीज़ें कौन सी है आपकी internet की exchange, जिसको हम IKE केते हैं, second आपका part होता है encapsulation का, जिसको हम ESP केते हैं, encapsulation security payload, और third one होता है authentication header, अब इन तीनों का मकसद हम समझ लेते है IKE को हम केते हैं, which does not which does the handshake tunnel maintenance and disconnection IKE आपका किसी भी IPSec protocol में या VPN के protocols में use होता है for the purpose of handshake ठीके, दो parties को authenticate करवाने के लिए, और फिर जब वो handshake हो जाता है, तो एक tunnel create हो जाता है, और उस tunnel की maintenance को, और disconnection को कौन perform करवाता है, या कौन handle करता है आपका IKE protocol, फिर उसके बाद ESP, ESP क्या होता है, which ensure data integrity and encryption आपकी data, जब एक बार आपका tunnel बन गिया, पर उसके बार, tunnel के बार जो उसमें data travel होगा, उसकी integrity और encryption को कौन सा protocol, IP सेक में manage कर रहा होता है, आपका ESP फिर उसके बाद authentication header, अच्छा, authentication header header में क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ आपकी data integrity हो रही होती है, ना के आपकी encryption, आपने इन दोनों में देखा होगा, ESP और H में सिर्फ यही difference है, कि ESP में आपके पास data integrity के साथ आपको encryption भी प्रोवाइड होती है, बलके आपके पास H में Authentication header में सिर्फ और सिर्फ आपको क्या मिल रहा होता है Data Integrity तो इसी तरह से दोस्तों FortiGate जो कि यूज करता है Protocol IPsec में वो सिर्फ और सिर्फ क्या यूज करता है ESP Transport Protocol ठीके H को यूज नहीं करता क्योंकि H और ESP में हमाने अभी पड़ा कि difference क्या है सिर्फ और सिर्फ integrity और encryption का ESP आपको दोनों चीज़ें प्रोवाइड करता है आपको authentication header सिर्फ और सिर्फ आपको data integrity प्रोवाइड करता है IKE के further हम fundamental concept समझ लेते है IKE हमें क्या कर रहा है peer-to-peer device की authentication दे रहा है in simple words फिर उसके बाद tunnel की maintenance और disconnection दे रहा है IKE में basically आपके पास दो faces use होते है Phase 1 में आपका क्या होता है दो तरह के modes होते है एक mode को हम क्या कहते है main mode दूसरे को aggressive mode और phase 2 में आपके पास negotiation होती है जो के जिसको हम को एक mode भी कहते है aggressive mode क्या है aggressive mode जो है आपका less secure है with compared to main mode basically इन दोनों में difference क्या है difference कुछ भी नहीं है सिर्फ और सिर्फ क्या होता है aggressive mode में आपके less number of steps follow होते है या packets second होते है to authenticate the peer devices ठीक है ना पर अगर आप वही IPsec में IKE use कर रहे हो with respect to main mode तो उसमें उसके fewer packets ज्यादा use होते है इसलिए वह ज्यादा secure होता है पर aggressive mode जो है वह ज्यादा faster है as compared to main mode के इसी जासे quick mode में देख लेते हैं quick mode किसे कहा जाता है quick mode selectors determine which IP address can perform IKE negotiation to establish a tunnel by only allowing authorized IP address access to the VPN tunnel the network is more secure basically first phase में जब आपके authentication हो जाती है फिर उसके बाद phase two में कुछ IPs की communication होती है जो के allow करवाती है आपके tunnel के बीज में IP schemes को जब वह चीज़ें second form में perform होती है तो उससे ज़्यादा आपको क्या हो जाता है आपकर network more secure हो जाता है दोस्तों हमारे पास दो तरह के VPN की policies होती है create करने की एक route-based VPNs होते है दूसरे आपके policy-based VPNs होते है अब FortiGate हमें क्या है FortiGate हमें दोनों ये way provide करता है VPN को create करने के लिए route-based किसे का जाता है route-based FortiGate में automatically क्या करता है एक virtual interface आपका create कर देता है क्या create कर देता है दोस्तों virtual interface जैसे कि हमने SD-WAN के पाड़ में समझा था SD-WAN भी आपका virtual interface create कर देता था इसी तरह से IPsec VPN भी VPN में क्या कर देता है route-based VPN में एक virtual interface create कर देता है और उसका नाम क्या होता है interface का जो के आपके VPN का नाम होगा route-based के लिए आपके पास दो policies की requirement होती है उसका way क्या होता है accept करना होता है मतलब कि deny नहीं कर सकते है आप packets को आप accept के लिए दो policies create करते है one way direction के लिए अगर आप चाहते हो कि two way direction में आपका traffic travel करे तो आपको कितने policies की requirement होगी दो की और last में आपको एक और चीज़ चाहिए होती है route-based VPN में उसको क्या कहते है routes ठीकिन इस्टेटिक route ज़रूरी है otherwise आपका route-based VPN workout नहीं करेगा यह बहुत important है फिर उसके बाद अगर हम उसके compare में policy-based routing को देखें तो policy-based में आपको क्या हो होता है सिर्फ और सिर्फ एक policy चाहिए होती है आपका two way उसमें communicate हो जाता है अच्छा यह ज़रूरी नहीं है कि आपके दोनों VPN मतलब दोनों end के pair के interfaces जो हैं आपके route-based हो या policy-based हो आप कोई भी रख सकते हो आप एक side आप चाहते हो कि आपकी route-based चल रही हो दूसरी आपकी policy-based चल रही हो तो no issue आप रख सकते हैं बट आपको यह ज़रूरी है यह याद रखना कि उनके phase one और phase की जो configuration होगी जो setting होगी वो दोनों की match करनी चाहिए अच्छा 40 gate अगर आपका transparent mode में work out कर रहा है हमने समझा था transparent mode और net mode को अपने 40 gate में दो तरह के mods होते हैं तो अगर आपका 40 gate transparent mode में work out कर रहा है तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ policy-based VPL work out करेंगे route-based नहीं करेंगे क्यों कि हमने समझा था transform mode में हमारा कोई भी route की तरीका नहीं होता routing नहीं होती है आपकी layer 2 के उपर वो work out कर रहा होता है इसलिए to achieve full redundancy between VPN route based VPN is used अब अगर आप चाहते हो कि यार हमें routes में हमें अपने VPNs में redundancy भी तो चाहिए redundancy भी high availability भी तो हमारा achievement है अपने network की stability बढ़ाने के लिए तो वो कैसे हम receive करेंगे तो उसके लिए आपको हमेशा route based VPN ही यूज़ करने पड़ेंगे आप अपने policy based VPN में ये चीज़ परफॉर्म नहीं कर सकते क्या redundancy ठीक है और mostly जो 40 gate या other devices भी prefer करती है वो route based को करती है ठीक है तो दोस्तों start करते हैं अपनी lab की तरफ अब lab start करने से पहले आपको कुछ चीज़ें चाहिए होंगी वो क्या चाहिए होंगी वो आपको ये चीज़ें चाहिए होंगी आपको पेर remote IP होना लाजमी है पता होना चाहिए कि दोनों end के IP क्या हैं जिनके उपर आप VPN क्रियेट क करने वाले हो फिर उसके बाद आपको इंटरफेस का पता होना चाहिए कि जो बात हो रही है जो जिनके बीच में आपका VPN बनने जा रहा है उसके इंटरफेस क्या हैं किन इंटरफेस के उपर वो IP से VPN बनने जा रहा है फिर आपको appreciate keys दोनो end के लिए available होना लाजमी है without उसके आपका VPN create नहीं हो सकता और defy hellman group आपको key exchange के लिए हमने देखा था symmetric department नीचे में आपको बता के भी आया फिर उसके बाद कुछ algorithm होंगे encryption और decryption के algorithm होंगे वो आपको पता होनी चाहिए फिर आपका lifetime ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए तो चलते हैं अपने lab performance की तरफ औ मैं अपने system को ले लेता हूँ जहांपर हमने last GNS3 की configuration भी की थी और उसी laptop के उपर हम अपनी lab को भी continue करते हैं ठीके दोस्तों तो याद होगा आपको ये infrastructure हम बना चुके हैं GNS3 के ऊपर हमारे पास में इस diagram का दोबर आपको एक review दे रहा हूँ कि हमने क्या किया था last lecture में हमने basically दो 48 devices create की थी एक जिसका नाम रखाता है हमने 481 और 482 को क्लाउड के ऊपर कने करें हमने इनका GI mode लिये था और उसके उपर हमने IPs प्रोवाइड की थी 192.168.138.11.10 ये दो हमारी firewall थी हम इनका access भी ले ले लेते हैं ये मेरे खाल से अभी भी start हो रही है इनको start होने ने जब तक हम मजीद इस diagram को समझ लेते हैं फिर हम आज के tax में हमें क्या करना ये भी समझ लेते हैं ठीक है फिर उसके in 482 के उपर हमने एक when interface create किया था port 2 का और उनके उपर IPs दे दी थी हमने 172.168.28.10 दोनों interfaces के उपर 20 और 10 ठीक है फिर उसके बाद हमने sub interfaces किये थे दोनों firewalls के उपर जिसमें हमने port 3 को use करते हुए 2 VLAN बनाये थे 481 में network 1 और network B का इसी तरह से हमने 482 में port 3 के उपर network 123 ये तीन network create किये थे अब आज का हमारा जो टास्क होगा वो टास्क किये होगा टोड़े सो टास्क यूजिंग IP से एक VPN communication between 481 and 482 इन दोनों की बीच में हमें communication करवानी होगी पर कैसे use करते हुए हम अपने IP से configuration करते हुए अब IP से करने के लिए हमें क्या required होगा हमें port 2 और port 2 को use करते हुए वेन IP को use करते हुए हम एक VPN करेंगे फिर उसके बार network 1 482 का और network के आपके 481 का ये आपस में point to point communicate करेंगे इस use करते हुए इस VPN को तो देखते हैं start करते हैं हमारी दोनों firewalls AD है ठीक है उनको login कर ले दें और ये में आपको configuration दिखा देता हूँ हमारी hopefully वहीं पर available होगी जी दूस्तों ये मेरी 40 gate 1 है और ये मेरा 40 gate 2 है इसके हम network में जाके interfaces को देख लेते हैं कि क्या-क्या network configured है ये देखें port 2 के उपर मेरा WAN configured है 132.8.10 के साथ और port 3 के उपर मेरी ये दो network card network enabled है with respect to VLAN इसी तरह से अगर आप 40 gate 2 में देखेंगे तो मेरे पास similarly मेरे पास WAN 2 है ठीक है और उसके बाद port 2 3 के उपर तीन networks है A, B और C ये subnet है उनके अच्छा अब हमें करना क्या है सबसे पहले VPN बनाना है किसके बीच में इन दोनों firewalls के बीच में तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा VPN के पार्ड में जाना पड़ेगा VPN में आप देख रहे होंगे यहां पर आपके पास IPsec Tunnel है आपके पास create new का option है अभी देखे मेरे पास कोई भी VPN क्रेट नहीं किया हुआ ठीक है VPN क्रेट करेंगे new जैसे ही आप create new करेंगे तो आपके पास यह कुछ इस तरह की पिक्चर आ रही होगी ठीक है अब इसमें देखें आपके पास side to side VPN बनाने के लिए templates है ठीक है या तो आप remote access कर सकते हैं या तो custom भी बना सकते हैं side to side में क्या होगा आपके पास predefined template होगा जिसके तुरू आप उसको बना सकते हैं अगर आप Cisco के दो fortigate के दर्म्यान में बना रहे हैं तो आप fortigate करेंगे अगर आप fortigate को Cisco के साथ integrate कर रहे हैं तो उसका भी template आपका fortigate में available है उसको भी create कर सकते हैं अच्छा ये वाया internet है या तो point to point है हमारे पास अभी वेन है तो हम वेन यूज़ करेंगे अगर आप over the internet के उपर IPsec बना रहे होते हैं तो आपके बास इन दोनों की reachability होना लाजमी था अच्छा अब हम इसको कस्टमाइज बनाने की कोशिच कर रहे हैं वित रिस्पेक्ट हम इसको क्या कहते हैं टेंपलेट के तुरू नहीं कर आप कस्टम में जाएंगे सबसे पहले आपसे यह मांगेगा नाम तो हम इसको नाम देते हैं तो वीपेंड टीक है क्योंकि हम यह वन के उपर टू के वीपेंड बना रहे हैं वीपेंड बना रहे हैं नेक्स्ट करेंगे तो यह आपके पास पूरी configuration आजाएगी जो के वीप इसकते हैं यू आई टी यह कमेंड देते हैं यह ना दें यह नहीं है यह आपके उपर डिपेंड करा है फिर उसके बाद आपको IP वर्जन जाएए IP वर्जन मतलब क्या आप इसको IPV4 के उपर बना रहे हैं या IPV6 से उपर अभी हम IPV4 के उपर काम करें तो हम इसको शले करे सकते हैं इस तरह के आपके बास कस्रमाइजेशन अवैलब हो ले अभी हमारे पास इस्टेटिक आई पी अवैलबल है नेक्स्टेंट की तो हम स्टेटिक आई पी करेंगे हमारे पास सेकंड एंड की रिमोट आई पी क्या है 112.16.28.20 ठीक है यह आप दे सकते हैं यहां पर य आप इसका बनाएंगे हम जरूरत नहीं है बनाने का क्योंकि यह पॉइंट तो पॉइंट है अल्लेडी रीचे बोले है मोड कॉन्फिग है नेट राइवजल है अब नेट राइवजल में क्या होगा कुछ वीपेंस आपके नेट बेस चलते हैं पर हमारा वीपेंट तो पॉइंट कोई नेटिंग की जरूत नहीं हम अभी इसको डिसेबल कर देंगे ठीक है यह डिपेंड कर रहा है आपके वीपेंड की अधर एंड की कॉन्फिगेशन के उपर डेट पर डेटेक्शन डेट पर डेटेक्शन हम ओन डेबांड भी कर सकते हैं डिसेबल भी कर सकते हैं अब डेट पर डेटेक्शन क्या है यह आपका तब यूज होता है जब आपके पास डेटेंड वीपेंस हो डेटेंड डेट पर डेटेक्शन के नाम से भी पता चल रहा कि अगर आपका ये लिंक डेड हो जाता है ठीक है तो ये डिटेक्ट होना शुरू हो जाए और सेकंडरी वीपियन के ओपर ये शिफ्ट हो जाए अभी हमारे पास कोई भी सेकंडरी वीपियन नहीं है तो अभी हम इसको क्या रखेंगे डिसेवल अब आपको प्रिशेट की चाहिए अब यहां पे आप प्रिशेट की जो डालेंगे सेम आप अधर एंड पर भी डालेंगे ठीक है अब ऑभी हम पढ़ivamente का अब ये जता ही मियंगे शुड्य वेंहीं और अफसेट की यूज आपको इंकरिप्षिंचन और अ ubiqu records यूज करना चाहरे हो अगर आप incryption में जाके देखेंगे सिरय अभी चरुंड्स को ऺर्यथों रहा है पर अगर आपके पास रियल फिजिकल फायर वोल होती तो वो आपको 3D ESB देता है ठीक है क्योंकि यह जीनेस में हम यूज कर रहे हैं तो कुछ लिमिटेशन की वज़े से यह सिर्फ भी इस का प्रोटकोल दे रहा है ठीक है अथांटिकेशन में आपके पास देखें य जो आप यूज करना चाहिए अभी लेट सबोज में यूज कर रहा हूं MD5 शावन अच्छा अब फेस वन को आप जितना चाहे कर सकते हो यह एक लियर है इंक्रिप्शन की आप सेकंड लगाना चाहो तो वह भी लगा सकते हो ठीक है अगर आप नहीं लगाना चाहते तो आप सिंगल इंक्रिप्शन के साथ भी जा सकते हैं अगर आपको 8 करना है तो आप दो बारा यूज करके दो बारा यूज कर सकते हो पर यह आपको याद रहे है कि जो फेस वन में आप प्रोपोजल रखेंगे जिस तरह से यहां पर सेटें रखेंगे सेकंड एंड पे भी आप व आपका फेस वन का पार्ड हो जाता है फिर आप फेस टू में आ जाते हो ठीक है फेस टू में आपको क्या करना है नाम आपका आटोमेटिक उपर से आजाएगा जो आप उपर देखेंगे अगर नहीं आ रहा तो आपको यह नाम फेस वन और फेस सेटू का सेम रखना आपके सबनेट्स को अब होता क्या है बैसिकली फोटीगेट में यह कोईक मोड का ऑप्शन है कि आप इसको 0.0 करके एनेबल कर सकते हैं 0.0 से क्या होगा जो भी ट्रेफिक होगा आपका दोनों वे में कम्यूनिकेट करेगा पर कभी कबार क्या होता है जो कि आपके अदर ड के साथ जाने देते हैं अब इसको एड्वांस में आएंगे तो आप इसके फेस्टू के प्रपोजल सेट कर सकते हो इंक्रिप्शन के ठीक है सबखोग में हो इसके लेट सबशन के डियिया देते हैं फिर अथोंटिकेशन भी आपके सकते हैं जिस तरह को हम दित शावन फेस्टू में यहरखना चाहें तो भी आपकी ऊपर डिपेंड नहीं रखना चाहें तो भी आपके क्योंकि यह जितना VPN सेक्यर करना चाहते हो उतनी चीज़ें आप इसमें एड़ करते जाहेंगे इतने लियर्स आप एड़ करने चाहेंगे इनेबल रिप्लाइ डिटेक्शन को आप बंस कर सकते हो पी ए फेस को आप इनेबल यर डिसेबल कर सकते हो ठीक है इस तरह से लोकल पोर्ट रिमोट पोर्स आप कौन करते हैं ऑटो नेगोसियेशन क्योंकि हमारे दोनों फायरवल्स एक ही वेग हैं तो अभी हम इसको अटो न वी प्यें लाइव है या नहीं है ठीक है न्मसेशन करने के बाद अब भी हो कर देंगे ठीक है तो यह सारी सेटिंग आपकी क्या हो जाएगी से व वेसे मेरे पास ये बना हुआ है या लेडी पर मैं इसको डिलेट कर देदा हूँ इसका मैं नाम दे देदेदा हूँ 481 bpn ठीक है क्योंकि ये मैं उसके लिए यूज कर रहा हूँ इसी तरह से कस्टम में जाएंगे नेक्स्ट करेंगे नेक्स्ट करने के बाद आप आप इसका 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 इंड की रख देंगे जो कि आपकी रिमोट लोकेशन है 28.10 ठीक है इंटरफेज इसका भी आपका वेन 2 होगा लोकल गेटवे वहां पर भी हमने कुछ नहीं रखा था ने ट्राइवजल हमने डिसेबल रखना है और डेटपर डिटेक्शन डिसेबल या ओन डिमांड जो आपने वहां पर रखा था अमने वहां पर भी डिसेबल चाही हमने क्या रखे थे डी और शावन डेफी हलमन ग्रूप भी हमने सेम रखना है फाइव ठीक है उसके बाद हमने कुएक मोड भी सेम रखना है जो कि हम वहां पर रखे आएं यहां पर भी हम 0.0 के साथ जाएंगे एडवांस करेंगे और इसका सेकंड प्रोकॉजल भी स इसको अच्छा हमने लाइफ टाइम क्या रखा था टू डू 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 ठीक है ओके कर देंगे मुझे जाब नहीं है कि हमने वहां पर क्या रखा था सेकंड प्रेज में लेट्स शोट रिवीव ठीक है ना फेज वन में हमने डी एस शावन रखा है और फेज टू में हमने डी एस एमडी फाइव रखना है क्योंकि हमने यहां पर भी डी एस एमडी फाइव रखा है ठीक है डी एस एमडी फाइव सोरी इसको दोबारा देख लें मैंने फेज फोर्टी गेट के टू में रखा है डी एस एमडी फाइव और यहां पर डी एस एमडी फाइव ठीक है यह लाजमी चेक करनी है क्योंकि अदरवाइस हमारा वीपेएव अप नहीं होगा ठीक है फेज वन में हमने डी एस में डी एस एमडी फाइव रखाना है और फेजट ओ में भी हमने ृफ यह लुट फाइवрист और पूले यह क्वाइट अब दोनों में एक जासरे आई अब अब हमारा सेकंड पार्ट क्याusion है हमें हमें नेट्रोक 1 और नेट्रोक A के बीच में बात करवानी है नेट्रोक 1 हमारा 40 गेड में क्या है 10.0 10.1 ठीक है यह मेरा नेट्रोक A यह मेरा नेट्रोक C है बेसिकली इसको मैं C कर देगी अभी नाम चेंज नहीं कर सकता हमें ठीक है बैसिकली मुझे नेट्रोक A और इसके 40 गेड वन के नेट्रोक 1 में बात करवानी है ठीक है इन दोनों के बीच में तो मेरी पोलिसी क्या बनेंगी आईपीवी 4 में आके create new करूंगा incoming interface मेरा क्या होगा network 1 ठीक है फिर मेरा outgoing क्या होगा अब outgoing में when to select नहीं करूंगा में क्या करूंगा 482 VPN select करूंगा अब source में में क्या रख दूंगा source में मेरा कुछ भी आये call कर दूंगा destination में में क्या कर दूंगा call कर दूंगा inspection mode कोई भी रख सकते हैं flow base भी चल जाएगा netting खटम कर देते हैं और ok कर देते हैं अच्छा policy का नाम दे देते हैं ठीक है इसी तरह से आप reverse policy भी इसकी create कर देंगे network 1 to 482 तो हमने कर दिया इसी तरह से 48 VPN से लेके network 1 में भी हमारा traffic आना चाहिए reverse policy भी हमारी ज़रूरी है available होना हम two way communication करवाना चाहते हैं netting हम आपर भी disability करेंगे और ok कर देंगे next हमें क्या चाहिए हमें route चाहिए अब हमें route क्या चाहिए हमें 40 gate के कौनसे network पे पहुच दाए 10.10.1 के उपर तो इसका हम route जाएंगे network में जाने के बाद static route में जाएंगे create new करेंगे 10.10.0.24 अब हमें ये कौनसे इंटरफेस से निकालना है हमें वेंटू से नहीं निकालना है बलकि हमें अपने जो 40 gate का VPN बना के आएं उस इंटरफेस से निकालना है अब यहां पर आप देखें तो आपके पास इंटरफेस में एक इंटरफेस में एक VPN विर्चुल इंटरफेस क्रियेट हो गया है ठीक है किस के अगेंस में वेंटू के अगेंस में अभी तक हमारा VPN अब नहीं हुआ क्यों क्योंकि हमारा सेकंड इंड का पार्ट रहता है अभी हमने सेकंड के पार्ड में ना VPN में कुछ भी नहीं दिया ठीक है अब यहां पे हमें सबसे पहले पोलेशी बनानी पड़ेगी अब यहां पे पोलेशी क्या बनेगी उसी तरह से इंकमिंग इंटरफेस में जाके हमें नेटरवक एक ही बात करवानी है किस से हमारे VPN के दुरू पोर्टिगेड वन के वीपेन के दुरू ठीक है ओल कर देंगे इसका रिवेर्स भी हम क्रियेट कर देंगे है रिवेर्स के लिए क्या होगा हमारा पोर्टिगेड वन वीपेंटर नेटरवक के स्वोर्स में ओल कर देंगे यह स्टेप्स राउट बेस हैं तो इसलिए हमें यह सारी चीज़ें करनी पढ़ रही है ठीक है अब आ जाते हमारा लास्ट पार्ट क्या है राउट एड करना अब हमें इसके कौन से वीपेंट के आईपी के ऊपर पूल के ऊपर रीच करना है 192.168.0.1 के ऊपर तो मैं यहां पर एक राउट क्रिएट कर दूँगा 192.168.0.0.24 का मैं कहां से रीच करना चाहता हूं इसको मैं अपने वीपेंट से 40-geht 2 के हब आप देखें मेरा वीपेंट को कैसे मैं देख सकता हूं मुझे कि कौनसे ने ट्रक पर जाना है ठीक है मुझे जाना है 481 के अब मैं रीच नहीं कर परा क्योंकि मैंने source नहीं बनाया क्योंकि इसको पता नहीं है कि मैं कौनसे source तो इस 488 में source कैसे बनाते हैं किसी भी चीज को निकलने के लिए execute ping option सोर्स अब मैं कौन से सोर्स से लेना चाह रहा हूं 10.1 से ठीक है अब execute पिंग करूंगा 192.168.0.1 को ठीक है यह देखें मैं रीच कर पा रहा हूं other network को क्योंकि यह मैंने पहले source नहीं बनाया तभी मैं यहां पे जैसे ही मैंने source बनाया क्योंकि मैंने इन दोनों वीपेंस में किन वीपेंस की बात करवाई सिर्फ और सिर्फ मैंने बात करवाई है network के और network 1 के दर्मयान में ठीक है अब मेरा vpn created हो चुका है मैं यहां से भी आपको पिंग कर रखके दिखा देता हूं यहां पर भी सबसे प प्रूप रखके अब execute ping टें से फ़र टें डिट वन क्यों यह क्यों रिच नहीं कर पा रहा सिर्फ मुझे यह देखने देख के हां यह देखे मैंने source ऊपर गलत बनाया है ठीक है दोबारा source बना देहें अब दोबारा आपल हम पिंग करते हैं तो चार पिंग आने के बाद वो बंद हो जाता है पर अगर आप 40 gate में चाहते हैं कि यह continuous पिंग चलता रहा है मेरे 100 के उपर तो उसको क्या करने की कमांड क्या है सबसे पहले यहां पे आप execute ping similarly ping options रखेंगे तो यहां पर यह सारी चीज़े आ जाएंगे आप क्या करना जाते हैं अभी हमने source को यूज किया था अभी हम किसको यूज करेंगे काउंट को मैंने कासे जिए बेस मोज में यह चीज नहीं है मैंना आप यहां पर काउंट करके उसको करवा सकते हैं ठीक है काउंट करके रिपीट काउंट ठीक है रिपीट काउंट करके आप वैल्यू दे सकते हैं 100 तक एक से लेके कितना तक आप अब यह आप इसी चीज को पिंग करें यह देखें अब यह चार के उपर जाएगी और यह रिपीट आपका 100 तक चलता रहेगा ठीक है तो इस तरह से आप continue pink भी लगा सकते है 48 के CLI mode में ठीक है इसको मैं बंग करता हूं अच्छा next हम इसको यह देख लेते हैं कि हमारे जो policies बने थी वहाँ पे आपको traffic भी तुझे शो हो रहा होगा यह देखें यह देखें यह data भी यहाँ पे शो हो रहा है आपका ठीक है इसी तरह से आप की लेप complete हो चुकी है आपको मैंने बता दिया कि यह vpn कैसे create होता है ठीक है अब यहां से login report में जाके आप इसके vpn के events भी देख सकते हैं कि कैसे generate हुए क्या क्या चीज़ें होई वीपे इवेंट्स में जाएंगे यहाँ पे यह देखेंगे इनकी detail आ जाएगी ठीक है negotiation होई यह आपकी local IP है ठीक है यह आपके पास local port है हमने पढ़ा iqe के ऊपर जो port यूज होती है वो 500 यूज होती है I hope के आपको यह लेप समझ में आई होगी ठीक है यह सारी चीज़ें आपको मैंने समझा दी हमने अब अब हमारे जो इन दोनों routes के बीच में communication हो रही है वो over the IP सेक हो रही है ठीक है हम चलते हैं अपने lecture के पास slides के ऊपर अब slide में हमें मजीद क्या समझना था हमारा practical तो complete हो चुका है हमने यह सारी चीज़ें कर ली के एक-एक step को समझ लिया कि दो firewalls के बीच में VPN IP से कैसी create होता है ठीक है अब यह कुछ troubleshooting के steps हैं जो कि आपको जरूरत पड़ेगी जब आपका VPN नहीं होगा तो ठीक है कभी को बार mostly क्या होता है VPN को up करना बहुत एक challenging part होता है mostly यह आपको issue तब आता है जब आपकी third party devices होती है third party devices मतलब के 40 gate और Cisco's के दर्मयान में अगर आप 40 gate को Palo Alto के साथ create कर रहे हैं तो वहां पे आपको challenges आएंगे वहां पे क्या challenge आते है basically वहां पे आपकी जो terminology होती है जो कि आप यहां पे कोई mode कर रहे हैं वहां पे वो कुछ और तरह से use हो रहा होगा तो वहां पे थोड़ी difficulty होती है क्योंकि हर बंदा हर engineer जो है वो किसी device में expert होता है जैसे मेरी expertise 40 gate और Cisco के उपर है तो किसी और की जरू है जो कि आपको बहुत help करेंगी तो सबसे पहले हम यह समाझ लेते है most IP से issue occurs when you creating tunnel between 40 gate and third body वहां पे मसला क्याता है यह quick mode का अभी हमने जब VPN गेट किया तो आपने देखा होगा second phase में हमने जो quick mode में slate किया था वो 0.0 के साथ देखे किया था पर मैंने आपको वहां पे बताया क्या बात करवानी है remote में क्या बात करवानी है यह आपको पता होना लाजमी है ठीक है ना तो अगर एक से ज्यादा है तो आपको एक से ज्यादा वह second phase में create करने पड़ता है अब यह होता कि 40 gate ने यह option इसली दिया था कि इससे क्या होता है आपकी management जो है easy हो जाती है ठीक है अब इसका solution क्या है आप क्या चाहते हो कि अगर ऐसा मुझे multiple करना पड़े तो मैं क्या करो तो उसके लिए 40 gate ने solution दिया है define a different phase two for each pair of subnet या तो आप उसको manually करते रहें जितने भी आपके पास subnets है otherwise आप यह command चला के भी कर सकते है 40 gate automatically clear the phase two on demand on demand मतलब कि जो second phase पे चल रहा हो होगा वही यहाँ पे वो खुद बखुद लेकर लेगा में चलेकर करके ठीक है यह आपके उपर डिपेंड कर रहा है यह command चला के यूज कर सकते हैं second जो आपका मसला होगा के what do you do if after creating tunnel it does not come up आपने देखा होगा कि हमने जब steps complete नहीं किय थे जब हमने routing gate नहीं की थी policy सही त तो मैं भी थोड़ा confused हो रहा था तो मुझे वो सही तरह से बताने पड़ रहे थे अगर otherwise वो मेरा भी VPN अप नहीं होता ठीक है ना तो यह चीज़े troubleshoot करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ता है सबसे पहले आपको अपनी configuration को check करना पड़ता है कि कहीं पे वो द करके results देख सकते हैं तो आप debug कैसे कर सकते हैं यह कुछ commands है ठीक है diagnose VPN IKE log filter destination address देंगे और remote की PR IP देंगे ठीक है इस तरह से यह तीन commands चलाएंगे और debug enable कर देंगे तो आपके बाद एक set of commands set of results आरना शुरू हो जाएंगे ठीक है फिर उसको आप diagnose कर सकते हैं उनके messages read कर सकते क आपका actual problem है कहां पर ठीक है जब आपका यह debug चलता रहेगा चलता रहेगा जब तक आप इसको forcefully disable नहीं कर सकते हैं तो आपको reset करने के लिए commands होती है आपकी help के लिए मैंने कुछ debug के results भी लेके रखे थे कि आपको मैं बता पहूं कि इनको read के से करना पड़ता है ठीक है phase 1 का अगर आप debug कर रहे हो तो उसके कुछ messages इस तरह से आपके बास आते रहेंगे continue फिर आप उनको read करते रहेंगे response main mode get first message जब आपका पहला message उसके बा अगर उनके दोनों के reach कर जाते हैं ऐसे proposal उनका set किया जा सकता है ठीक है second message message read होता है जिसमें आप उसको मज़ीद उसकी communication हो रही होती है IKEE की फिर इसी तरह से messages होते है last में यहाँ पे अगर कोई issue होगा तो वो आपको बता देगा कि कोई issue नहीं है अगर वहाँ पे क्या क्या चीज़ें चेक हो रही है आप देख रहे हैं PS के authentication succeed ठीक है मतलब यह आपने जो appreciate keys बताई थी वो match हो अगर match नहीं होती तो यहाँ पे आपको वो बतलता है यहाँ पे error है authentication okay authentication जो कि आप MD5 और DES के algorithms defined करके आए थे encryption जो भी okay है ठीक है इसी तरह से अगर आप phase 2 के debug को थोड़ा review करें तो इस तरह के कुछ messages आते हैं ठीक है negotiation quick mode 0.0 दोनों में same है अगर 0.0 दोनों में same नहीं होता तो आपके remote और local IPs होती है source और decision जो कि verify होती है और equal होनी लाज़मी थी ठीक है उसके बाद आपका final message आ जाएगा कि tunnel अप हुआ या नहीं हुआ अगर नहीं होगा तो उसका reason आ जाएगा कि किस वज़े से नहीं हुआ तो दोस्तों ये था आपका IPsec VPN के उपर lecture I hope कि आप सब को समझ में आया होगा और मैंने ले भी आज इसी lecture के साथ आपको conclude करवा दी तो हम next lecture किसी और topic के साथ मिलेंगे तो तब तक के लिए Allah आफिज, thank you very much